हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाला हूं, जो है एक्स ग्रुप पे बासठ सौ को लेकर। जी हां, एक्स ग्रुप केस बासठ सौ, बुरी खबर, आखिर क्यों हो रहा है ऐसा? क्या O R O P three से पहले नहीं होगा एक्स पे बासठ सौ का कोई समाधान? और क्या O R O P three में फिर से वही देखिए पूरा का पूरा ग्रुप वंचित रह जाएगा अपने हक से? AFT से लेके सुप्रीम कोर्ट तक निराशा। PCDA का बासठ सौ और छत्तीस सौ पर क्या है जवाब, वो भी देखेंगे आज के अपने इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, सबसे पहले अगर हम देखें तो मार्च 2023 में PCDA ने जवाब दिया था और बताया था कि देखिए जो आपका एक्स पे है वो छत्तीस सौ और बासठ सौ क्यों किया गया है, क्योंकि O R O P two में टेबल नंबर सात और टेबल नंबर आठ बना दी गई, वो भी केवल कट ऑफ डेट के आधार पर, जो पूरी तरह से गलत था। इसके ऊपर देखिए बहुत से ज्ञापन दिए गए और माननीय AFT में सुप्रीम कोर्ट में केस भी चला गया, जो अभी भी चल रहा है। तो जवाब क्या दिया गया, उन्होंने बताया जबकि एक्स ग्रुप जो वेतन बासठ सौ है, सातवें वेतन आयोग में एक एक दो हज़ार सोलह से लागू किया गया था। इससे पहले अगर बात करें तो एक्स पे चौदह सौ हुआ करता था, जो कि सातवें वेतन आयोग में बढ़कर चौदह सौ इंटू टू पॉइंट फाइव सेवन यानी छत्तीस सौ हो गया था। सातवें वेतन आयोग में सरकार द्वारा एक और एक्स पे वेतन बासठ सौ लाने का कारण इस कार्यालय को ज्ञात नहीं है। उन्होंने बताया कि देखिए छठे वेतन आयोग में एक्स पे था चौदह सौ रुपये, जिसमें अगर हम 2.57 फिटमेंट फैक्टर की मल्टीप्लाई करें तो 3600 निकल के आता है। और सातवें वेतन आयोग में एक अलग से सेपरेट एक्स पे बासठ सौ लाया गया, वो भी एक एक दो हज़ार सोलह से। यही वजह है कि देखिए हमने इसके लिए दो टेबल तैयार की है, जबकि एक एक दो हज़ार सोलह से पहले सभी ग्रुप वालों को चौदह सौ रुपये मिलता था, परंतु सोलह सौ के बाद में छत्तीस सौ रुपये मिलने लगा। दो ग्रुप वेतनों में डिवाइड हो गया, सोलह के बाद में छत्तीस सौ और बासठ सौ में बढ़ गया। पुनः समान रैंक समान pension O R O P two एक सात दो हज़ार उन्नीस के संबंध में भारत सरकार रक्षा मंत्रालय ने अपना स्पष्टीकरण दिनांक आठ चार दो हज़ार बाईस को दिया कि भैया दो टेबल आप सेपरेट तैयार कीजिए, और इसी आधार पर हमने टेबल तैयार की है। यहां तक तो देखिए आप सभी को पता है। उसके बाद में हम सभी जानते हैं कि देखिए माननीय सुप्रीम कोर्ट में केस जाता है Sushil Kumar Chaudhary versus Union of India, और ये केस है writ petition number 796 of 2023। और देखिए यहां पर जो आप देख सकते हैं learned advocate advocate mister T Gopal Appearing on behalf of Doctor N Visakha Murthy, advocate on record appears for respondent number 1, 2 and 4। ये 1, 2 एंड 4 क्या है वो भी मैं आपको आगे दिखाने वाला। And submits that he has taken no NOC, no objection certificate from the previous counsel. जो प्रीवियस काउंसल थे उनसे एनओसी ले लिया इन्होंने। And he will filing fresh वकालतनामा। अब वो अपना वकालतनामा फ्रेश जो है यहाँ पर जारी करेंगे for the said respondents and pray for time to file. तो उन्होंने 4 वीक का समय मांगा कि देखिए हमें 4 वीक का समय चाहिए ताकि हम अपने वकालतनामा को दाखिल कर सकें। तो at the end of the period aforesaid registry to process the, uh, matter for listing before the honourable court as per the rules. देखिए जब ये सारी चीज़ तैयार हो जाएंगी तो रजिस्ट्री हमें इस केस को लिस्टिंग करें, फिर हम इस पर सुनवाई करेंगे। ये यहाँ पर देखिए बात होती है। अब देखिए अगर हम बात करें तो रिट पिटीशन नंबर 796 के साथ में दो और रिट पिटीशन ऐसी थी जो माननीय सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गई। ये बात है देखिए 5 अगस्त 2023 की, जब सुशील कुमार चौधरी का केस लिस्ट हुआ। उसके बाद में नवंबर 2023 में technical air veterans welfare association versus union of India ने भी 25/11/2023 को एक अपनी रिट पिटीशन डाली और वो रिट पिटीशन थी 1324 ऑफ 2023। और देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखिए ऑलरेडी हमारा केस चल रहा है 796, आप इसको भी उसके साथ टैग कर दीजिए। फिर फरवरी 2024 में क्या होता है, एक और रिट पिटीशन डाली जाती है 126 ऑफ 2024 और ये डाली जाती है welfare association of retired mechanics of Indian navy, जो वार्मिन एक संस्था है, उन्होंने ये डाला और उसको भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखिए आप टैग कर दीजिए 796 के साथ में। अब सबसे बड़ी बात क्या होती है, सबसे बड़ी बात यह होती है कि 796 में 4 हफ्ते ज़्यादा समय हो जाता है, लेकिन अभी तक भी उसमें कोई डेट सुप्रीम कोर्ट में नहीं दिखा रहा है। कब सुनवाई होगी अभी इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है। लेकिन उससे इंपॉर्टेंट चीज है, AFT में भी केस किया गया था वॉइस ऑफ एक्स सर्विसमैन सोसाइटी के द्वारा, क्योंकि इस माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि देखिए आप रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी में केस कर सकते हैं माननीय AFT में, तो उन्होंने देखिए केस कर दिया, तो वहां पर कुछ गलती निकली। उन्होंने कहा कि देखिए आप वॉइस ऑफ एक्स सोसाइटी के नाम पे केस नहीं कर सकते हैं, आपको एक इंडिविजुअल के नाम पे केस करना होगा और पूरी लिस्ट लगानी होगी कि ये, ये इसमें जो है एप्लीकेंट्स हैं। तो उन्होंने डिफेक्ट दिया और उस डिफेक्ट को क्लियर करने की बात की गई। तो यहां पर देखिए दो एडवोकेट्स हैं जिनके मैं स्टेटमेंट आपके सामने लेके आया हूं। Good afternoon, I am here to give the updates on Group X court case. The case was listed today, 1 May 2024, after rectification of all the defects. However, registry has not put up all the files volumes of the OA. Instead, it just sent the main OA and MAs, but did not send vakalatnamas and authorization letters in the main court. Main court में जो वकालतनामा है और जो ऑथराइजेशन लेटर है वो सेंड नहीं किया रजिस्ट्री के द्वारा। हमें पता नहीं है रजिस्ट्री ने ऐसा क्यों किया है। Court has directed the registry to put up all the volumes of OA and not just main context. तो कोर्ट ने कहा कि आप देखिए जल्दी इसको कीजिए और दो वीक का समय यहाँ पर इन्होंने बताया गया है और बताया गया कि देखिए 29 मई को शायद इसकी सुनवाई होने वाली है। और ये है advocate justice A K Upadhyay, sorry advocate doctor A K Upadhyay. अब बात कर लेते हैं जित एडवोकेट जितेंद्र कुमार देव, जो देखिए वॉइस ऑफ एक्स सोसाइटी से जुड़े हुए भी हैं, उन्होंने इसके बारे में क्या बताया। Dear members, good morning. Today first May 24, this case was listed to court number 2 in AFT Delhi. The government counsel took strong objection that in the manner is in which this petition is filed is not maintainable and the case is still not admitted as it was on first day. देखिए जैसे दिसंबर 23 में था उसमें बहुत सारे डिफेक्ट थे, सेम इसमें अभी भी डिफेक्ट हैं और ये अभी भी देखिए केस जो है एडमिट नहीं किया गया है। I stand on my behalf of petitioner before the court today, मैं भी अवेलेबल था। In any way this case will not be listed due to multi defect, ये केस जो है नहीं हो पाएगा listed. There is no question of NOC. The society hiding truth, यानी वॉइस ऑफ एक्स सोसाइटी के बारे में बताया जा रहा है कि वो देखिए कुछ सत्य छुपा रही हैं। The case maintainability from 800 innocent members and blaming other advocate Jitendra Dev on the name of NOC. और वो देखिए एडवोकेट जितेंद्र देव को ही ब्लेम कर रही है कि एनओसी के चक्कर में सारा केस रुका हुआ है। Advocate Jitendra always bring the truth before the society members which was held by mister Bahl and Bir Bahadur Singh, not only in court case but even in society fund foul play. तो देखिए यहां पर देखिए कुछ चीजें जो हैं वॉइस ऑफ एक्स सोसाइटी के नाम पर निकल के सामने आ रही है कि कहीं ना कहीं वहां कुछ इरेगुलरिटी है। Need to introspect by mister Bahl and mister Bir Bahadur Singh and request members, कि आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि देखिए इन दोनों से बोला कि आप अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट कीजिए और, और मेंबर से प्रेशर कि आप प्रेशर बनाइए इन दोनों ऑफिस बेयरर्स पे कि जो केस के बारे में लोगों को मिसलीड कर रहे हैं वो ऐसा ना करें। Regards advocate Jitendra Kumar Dev, AFT and Delhi high court. अब देखिए आपने दोनों चीजें देख ली, आपने देखा कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में अगस्त 2023 और अभी देखिए मई 2024 आ चुका है, कोई सुनवाई नहीं हुई है। उसके बाद में अगर हम बात करें AFT में, AFT में देखिए मई आ गया है, धीरे धीरे दिसंबर से लेकर मई तक 5 महीने के आसपास हो चुके हैं, लेकिन एक अभी तक कह सकते हैं कि यहां पर कोई भी पॉजिटिव रेस्पॉन्स दिखाई नहीं दे रहा है। 1 मई को जो हुआ उसमें भी देखिए कोई ऐसा चीज सामने निकल के नहीं आई है कि आप पॉजिटिव रेस्पॉन्स लगा सकें। तो हम समझ सकते हैं कि देखिए जो X पे वाला केस है 6200 वाला, वो कहीं ना कहीं आपस की कलह की वजह से कहीं ना कहीं वो केस बीच में रुक गया है, अटक गया है। तो क्या इसका खामियाजा जितने भी हमारे एक्स ग्रुप के पेंशनर हैं उनको होने वाला है? क्योंकि orop 3 आने वाली है और orop 3 अभी तक पर हम 2 पर हम अटके हुए हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं पेंशनर को बहुत परेशान कर रही हैं। देखिए आपके जो भी इश्यूज हैं आप आपस में सुलझाइए। लेकिन कुछ भी चीज़ें आपको, क्योंकि आप एक संस्था हैं और एक बहुत रेप्यूटेड संस्था है, आप बहुत सारे केस लेके चल रहे हैं, तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इन सारी चीज़ों पर आप निकल के सामने आए और अपनी चीज़ों को बिल्कुल पॉजिटिव रिस्पॉन्स के साथ रखें। अगर आपस में कोई मनमुटाव है, ईगो है, तो देखिए उनको सॉर्ट आउट करें ताकि उसका नुकसान बेचारे पेंशनर पर या जो भी हमारे एप्लीकेंट्स हैं, जो इनोसेंट मेंबर्स हैं, उन पर ना पड़े। अब ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इन चीज़ों को कैसे सुलझाना है, क्योंकि सबकी नगर नज़र जो है आप पर है, चाहे इक्वल एमएसपी केस हो, आप AFT में बात कर रहे हैं अभी X पे केस को लेकर, या और भी केसेस जो ऐसे हैं जो आप लड़ रहे हैं, वो भी स्पेशली इन चीज़ों को लेकर। तो आपसे उम्मीद है कि आप इन चीज़ों को जल्दी सॉर्ट आउट करेंगे ताकि जो हमारे पेंशनर हैं वो न्याय तो देखिए कोर्ट से बाद में मिलेगा, पहले उनको सच्चाई जानने का हक है और वो आप उसको उनसे वंचित नहीं कर सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो उसमें भी कमेंट कीजिएगा कि आपको क्या लगता है। दोनों ही चीज़ें आपके सामने लेके आया माननीय सुप्रीम कोर्ट और माननीय AFT से। अब जो भी जजमेंट होगा वो भी आपके साथ जरूर शेयर किया जाएगा। तब तक के लिए बने रहिए। जय हिंद, जय भारत।